नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel rock star education में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं बिहार पौस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के एक नए अपडेट के बारे में। यह वीडियो जो है सभी छात्र छात्राओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो अप्लाई कर दिए हैं और जो अप्लाई नहीं किए हैं दोनों के लिए जो है यहाँ पर ये वीडियो जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसमें कि यहाँ पर एक फॉर्म को जारी किया गया है। यह फॉर्म को जो है दोनों कैंडिडेट को अप्लाई करना होगा, जो यानी कि आवेदन कर चुके हैं और जो आवेदन नहीं कर चुके हैं दोनों को ये फॉर्म को भरना पड़ेगा। यदि आप जो है अपना स्टेटस चेक करना चाहेंगे कि कहां तक मेरा जो है फॉर्म वेरीफाई हुआ है और जो स्टूडेंट फॉर्म को भरना चाहेंगे उससे जो है इस फॉर्म को कैसे भरना होगा, यहाँ पर आइए सबसे पहले हम उस फॉर्म को दिखा देते हैं। जैसा कि आप हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पर यहाँ पर देख रहे हैं, यह फॉर्म को ही जारी किया गया है और इस फॉर्म को जो यहाँ पर जो है भरना पड़ेगा, चाहे वो कोई भी कैंडिडेट हो या आपने आवेदन कर दिए हैं, फाइनल सबमिट कर दिए हैं या अभी तक आवेदन नहीं किए हैं, अपना आईडी को खोलना चाहेंगे या स्टेटस चेक करना चाहेंगे तो आपको जो है सबसे पहले इस फॉर्म को भरना पड़ेगा। यहाँ पर आपको देखने को मिला है some required field update for student. तो आपको जो है किस प्रकार से भरना है हम जो है आज की इस वीडियो में बताएंगे, इस फॉर्म का क्या मतलब है, क्यों उसको जारी किया गया है, तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको जो है इस फॉर्म को इसलिए भरने के लिए बोल रहा है ताकि जो है आपका आईडी यहाँ पर जो है सिक्योर रह सके और आप ही वो स्टूडेंट हैं या नहीं है। और जब भी आप आईडी को खोलेंगे एक सुरक्षा कवच के तौर पर जो है इसको भरना अनिवार्य कर दिया गया है, आपको भरना ही पड़ेगा। और जो कैंडिडेट यहाँ पर जो है स्टेटस चेक करेंगे अपना आईडी खोल करके उसको भी भरना पड़ेगा। जो यहाँ पर किसी भी प्रकार का एडिटिंग करेंगे उसको भी भरना पड़ेगा। जो यहाँ पर फॉर्म को फाइनल सबमिट करने जाएंगे उसको भी भरना पड़ेगा, यानी कि कहें तो ए टू जेड सबको भरना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए किस प्रकार से भरना है। सबसे पहले यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर देखने को मिल रहा है सेलेक्ट एप्लीकेशन आईडी। यदि आपने जो है दो ईयर के सेशन के लिए आवेदन किए हैं तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है दो सेशन का यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिला। आपको जो है यहाँ पर कोई एक सेशन को सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी सेशन के तहत जो है आप यहाँ पर आईडी को खोलेंगे। आगे आएंगे तो आगे यहाँ पर देखने को मिल रहा है ईच ऑर्फन, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इस स्टार मार्क लगा हुआ है, इसको भरना जो है इम्पोर्टेंट है। यदि आप अनाथ हैं तो यस पर क्लिक कीजिएगा, नहीं है तो नो पर क्लिक कीजिएगा। अब जो लोग यहाँ पर डिसेबिलिटी रहेगा यानी कि डिसेबल रहेगा, विकलांगता रहेगा, तो वो ये एक वर्क कर जाएगा। अपने फॉर्म में फिलअप करते समय जिस समय रजिस्ट्रेशन किए होंगे तो वहाँ पूछता है, तो आपको वो अगर दिए हैं तो ये काम करेगा, नहीं दिए हैं तो ये वर्क नहीं करेगा। जो लोग विकलांग नहीं है उसका नहीं करेगा। डिसेबिलिटी यहाँ पर परसेंटेज पूछा जा रहा है, आपको जो है विकलांगता का जो परसेंटेज पूछा गया था फॉर्म फिलअप करते समय वही परसेंटेज आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। आगे चलेंगे, आगे देखने को मिला हाउस होल्ड कैटेगरी, इसमें भी स्टार मार्क लगा हुआ है, आपको जो है इसको फिल करना अनिवार्य है। ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन देखने को मिला, एक देखने को मिल रहा है पुअर रेस्ट और एक देखने को मिला अदर। यदि आप जो है खूबे गरीब हैं तो आप यहाँ पर पुअरेस्ट को सेलेक्ट कीजिएगा, ज़्यादा गरीब नहीं मीडियम क्वालिटी में आते हैं, मीडियम परिवार से अदर को सेलेक्ट कर सकते हैं, या अमीर हैं तो अदर को सेलेक्ट कर लीजिएगा। और पूरा परिवार यानी कि गरीब फैमिली से आते हैं तो पुअरेस्ट को सेलेक्ट कर लीजिएगा। आगे यहाँ पर चलेंगे, आगे यहाँ पर देखने को मिल रहा है प्रीव्यू कोर्स पासिंग परसेंटेज। आपने जो यहाँ पर सर्टिफिकेट दिए हैं प्रीव्यू ईयर का, उसका जो है यहाँ पर पासिंग का यानी कि आप जो पास किए उसमें कुल कितना प्रतिशत मार्क्स लेके आए, यहाँ पर प्रतिशत देना है, इसमें भी स्टार मार्क लगा हुआ है, ये भी फिल करना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे चलेंगे तो आगे यहाँ पर देखने को मिला है प्रीव्यू कोर्स पासिंग ईयर, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पर ईयर दिख जाएगा, किस ईयर में आपने जो है पिछले क्लास को पास किया है, जिस भी ईयर में पास किए उस ईयर को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। आगे देखने को मिला है लास्ट ईयर पासिंग परसेंटेज। आपने जो है लास्ट ईयर क्या पास किए हैं, कौन सा क्लास को यहाँ पर पास किए हैं, उसी को यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे लास्ट ईयर रिजल्ट, ये भी स्टार मार्क में लगा हुआ है। आपने जो लास्ट ईयर में जो पास किए थे तो आपने जो है उसमें पास किए थे या फेल हुए थे, तो आपको अगर पास किए हैं तो पास को सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद सेव वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा जैसे, तो ये आपका यहाँ पर जो है ओपन हो जाता है। अब देखिए मेरा आपके सामने जो है मेरा आईडी ओपन हो चुका है। आप यहाँ से जो है आप स्टेटस को चेक कर सकते हैं। आप इस प्रकार से फ्रेंड्स इस फॉर्म को भर करके जो है यहाँ पर आ सकते हैं। और जिसको भी यहाँ पर आवेदन का स्थिति चेक करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन स्टेटस एंड प्रिंट पर क्लिक करके स्टेटस चेक कर सकते हैं, या स्टेटस वाले यहाँ पर जो ऑप्शन दिया हुआ है इससे भी चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो में इस छोटी सी जानकारी देना था, जो नया अपडेट आया था, बहुत सारे यहाँ पर इंस्टाग्राम में मेरा मैसेज आ रहा था। तो वीडियो यदि आपके लिए इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो वीडियो को लाइक करते हुए फ्रेंड ग्रुप में शेयर कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के वीडियो में बस इतना ही। देखते रहिए rock star education YouTube channel.